प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP study fever में। तो दोस्तों आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान के मेले। अगर आप पीटीटी की तैयारी कर रहे हो, bstc की तैयारी कर रहे हो 2023 की, या फिर दोस्तों 2023 की अन्य किसी भर्ती की तैयारी कर रहे हो, दोस्तों आपने देखा होगा हर परीक्षा में मेलों से संबंधित तीन से चार क्वेश्चन पक्के आते हैं। तो अगर दोस्तों आप bstc की तैयारी कर रहे हो, पीटीटी की तैयारी कर रहे हो, तो अगर दोस्तों आपके पाँच क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में, तो सीधे देख लो आप पाँच इंटू तीन कर दो, कितने होते हैं, पंद्रह नंबर के। तो दोस्तों पंद्रह नंबर की क्लास रहने वाली, इसलिए क्लास को पूरा देखें। और दोस्तों सारे के सारे प्रश्न आगे वन लाइनर हैं, ठीक है, और आगे दोस्तों ऑप्शन वाले प्रश्न भी आएंगे, विकल्प वाले। तो पहले तो मैं आपको पढ़ाऊंगा, उसमें से फिर आपका टेस्ट लूंगा कि आपके इसमें से कितने सही हुए, आपको कितना याद हुआ। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के क्लास का शुभारंभ करते हैं। और पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है दोस्तों, आपको भी साथ साथ में कमेंट करते रहना है। और ये जो दोस्तों मैं आपको प्रश्न दिखा रहा हूँ, ये दोस्तों परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है और बार बार रिपीट हो रहे हैं। इसमें से दोस्तों काफ़ी प्रश्न आपके सीधे एग्जाम में आएंगे। वादा है मेरा दोस्तों, एक भी प्रश्न आपका बाहर से नहीं आएगा मेलों से संबंधित, इसलिए दोस्तों पंद्रह नंबर अभी के अभी आपको पक्के कर लेने हैं। तो चलिए पहला प्रश्न आपके सामने क्या बच चुका है, मलीनाथ जी का पशु मेला आयोजित होता है। दोस्तों मलीनाथ जी का पशु मेला कहाँ पर लगता है, फटाफट कमेंट कीजिए। मलीनाथ जी का पशु मेला आयोजित होता है तो ये दोस्तों आपका तिलवाड़ा में। तिलवाड़ा कहाँ पर है? तिलवाड़ा दोस्तों आपका बाड़मेर में। कहाँ पर है? तिलवाड़ा बाड़मेर में आयोजित होता है दोस्तों मलीनाथ जी का पशु मेला। ये प्रश्न पूछा गया है आपके सामने प्रूफ है। पशु चिकित्सा अधिकारी समाज परीक्षा में दोस्तों दो आठ दो हज़ार बीस में ये परीक्षा हुई थी, तब दोस्तों पूछा गया प्रश्न, इसलिए दोस्तों आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। bstc में भी आएगा और पीटीटी में भी आएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, कौन सा मेला वर्ष में दो बार आयोजित होता है? दोस्तों ऐसा कौन सा मेला जो क्या है एक ही वर्ष में दो बार भरता है, तो वो दोस्तों आपका हो जाएगा भरतरी का मेला। कौन सा? भरतरी का मेला दोस्तों ऐसा मेला है जो वर्ष में दो बार आयोजित होता है। अगला प्रश्न आपके सामने, पुष्कर मेला कब आयोजित होता है? दोस्तों पुष्कर मेला आप सभी को पता है अजमेर में लगता है। कहाँ पर लगता है? अजमेर में। तो ये कब भरता है फटाफट कमेंट कीजिए। पुष्कर मेला दोस्तों कब आयोजित होता है? तो ये दोस्तों होता है आपका कब दोस्तों? कार्तिक माह में, ठीक है ना। कब दोस्तों? कार्तिक के माह में होता है। जो भी विद्यार्थी कार्तिक बता रहे वेरी गुड, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने, कोलायत मेला बीकानेर का प्रसिद्ध मेला है, तो दोस्तों इसका अन्य नाम क्या है? अब देखो प्रश्न ऐसा भी आ सकता है, कोलायत मेला कहाँ पर भरता है? तो ये दोस्तों बीकानेर में। बीकानेर का दोस्तों क्या है? फेमस मेला है। और इसका दोस्तों अन्य नाम क्या है? दूसरा नाम क्या है? कपिल मुनि का मेला। आपने सुना होगा कपिल मुनि का मेला कहाँ पर भरता है? बीकानेर में। तो यहाँ पर जो भी विद्यार्थी कपिल मुनि बता रहे वेरी गुड। अगला प्रश्न आपके सामने बहुत ही फेमस है, बेणेश्वर मेले का आयोजन किस दिन किया जाता है? देखा होगा दोस्तों आदिवासियों का कुंभ, बेणेश्वर मेले को कहते हैं ना आदिवासियों का कुंभ कहलाने वाला मेला दोस्तों ये जो इसका दोस्तों आयोजन किस दिन होता है, दिन का पूछा है तो दोस्तों माघ पूर्णिमा के दिन। कब दोस्तों? माघ पूर्णिमा के दिन दोस्तों बेणेश्वर मेले का क्या होता है, आयोजन होता है। तो जो भी विद्यार्थी माघ पूर्णिमा बता रहे दोस्तों, आप भी एक पेन या कॉपी लेकर साथ में बैठिए, ठीक है ना। सारे के सारे प्रश्न आप लिख लीजिए दोस्तों, पंद्रह नंबर आपके पक्का, ये मेरी गारंटी है। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, देखिए बेणेश्वर, शीतला देवी, केला देवी और रामदेव जी के मेले में से कौन सा एक मेला दोस्तों लक्की मेला कहलाता है। अब देखो यहाँ पर चार मेले आपके सामने, कौन कौन से मेले देख लो। बेणेश्वर मेला है और शीतला देवी का मेला है, केला देवी का मेला और रामदेव जी का मेला। इन दोस्तों चारों में से लक्की मेला कौन सा है? तो ध्यान रखना दोस्तों केला देवी का मेला, जो कि आपका कहाँ पर लगता है, करौली में लगता है। इसको दोस्तों क्या कहते हैं, लक्की मेला कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लक्की मेला कौन सा है, केला देवी, जो कि करौली। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, राजस्थान में आदिवासियों का विशिष्ट मेला लगता है। अभी मैंने बताया था दोस्तों राजस्थान में आदिवासियों का कुंभ कौन सा मेला कहलाता है, बेणेश्वर धाम, जो कि दोस्तों कहाँ पर है, डूंगरपुर में। कहाँ पर है, डूंगरपुर में। तो ध्यान रखना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान में आदिवासियों का विशिष्ट मेला कौन सा लगता है, बेणेश्वर धाम, जो कि दोस्तों कहाँ पर है, डूंगरपुर में। अगला प्रश्न आपके सामने, रामदेव जी का प्रसिद्ध मेला कहाँ लगता है। देखो दोस्तों रामदेव जी का फेमस मेला आप सभी को होता है। रामदेव जी का मेला कहाँ पर लगता है, जहाँ पर दोस्तों क्या करते हैं लोग, पैदल पैदल जाते हैं, तो वो आपका हो जाएगा रोणीचा। रोणीचा कहाँ पर है, जैसलमेर में। रामदेवरा भी कहते हैं इसको, ठीक है ना। हाँ, रामदेवरा का मेला है, रोणीचा का मेला है, जैसलमेर में लगता है। अगला प्रश्न आपके सामने, अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर उर्स का मेला कितने दिन चलता है? बहुत ही फेमस मेला है। अजमेर के दोस्तों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर उर्स का मेला कितने दिन तक चलता है? तो ये मेला आपका दोस्तों छः दिन तक चलता है। कितने दिन तक? छः दिन तक मेला चलता है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कितने दिन चलता है दोस्तों? पूरे छः के छः दिन चलता है, तो ध्यान रखना। अब दोस्तों थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और ये प्रश्न दोस्तों आप थोड़ा सा मेरे पे विश्वास कीजिए, उन प्रश्नों को क्लास को पूरा देखिए दोस्तों, आपको बड़ी खुशी होगी एग्जाम देने के बाद में कि जो हमने पढ़ाया था दोस्तों वही एग्जाम आया है। दोस्तों यहाँ पर रेगुलर क्लास लग रही है BSTC PTT की, इसलिए क्लासों को जरूर ज्वाइन कीजिए। जो भी क्लास आ रही है आपके लिए दोस्तों रामबाण रहने वाली है। अगला प्रश्न आपके सामने क्या पूछ रहा देखिए, मेड़ता का बलदेव पशु मेला लगता है। दोस्तों मेड़ता का बलदेव पशु मेला कब लगता है? तो ये दोस्तों लगता है चैत्र से एक पूर्णिमा तक। कब दोस्तों? चैत्र से एक पूर्णिमा तक, ध्यान रखना, ठीक है ना। चैत्र एक से दोस्तों एक पूर्णिमा तक लगता है, ध्यान रखना। मेड़ता का दोस्तों बलदेव पशु मेला बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने, गोगा जी का मेला किस माह में भरता है? फटाफट कमेंट कीजिए दोस्तों, गोगा जी का मेला कौन से महीने में भरता है? गोगा जी का मेला दोस्तों कौन से महीने में भरता है? भाद्रपद में। कब दोस्तों? भादवे में। और रामदेव जी का मेला भी कब भरता है? भाद्रपद में ही भरता है, रोणीचा में, ठीक है। तो जो भी विद्यार्थी भाद्रपद बता रहे बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपके सामने, गोगा जी का मेला कहाँ भरता है? फटाफट कमेंट कर दो भाई, गोगा जी का जहाँ पर प्रसिद्ध मंदिर होगा वहां पर तो मेला भरेगा ना।
हैं। जैसे कि दोस्तों रामदेव जी का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर है? जैसलमेर में, रुणिचा में, तो वहाँ पर मेला भरता है। तो गोगा जी का मेला कहाँ पर भरेगा? हनुमानगढ़ जिले की दोस्तों तहसील कौन सी है? नौर के दोस्तों कहाँ? गोगामेड़ी में भरता है। कहाँ पर? गोगामेड़ी में दोस्तों गोगा जी का मेला भरता है। और गोगामेड़ी कहाँ पर है? हनुमानगढ़ जिले की दोस्तों नौर तहसील में, ठीक है ना, नौर तहसील में दोस्तों पड़ती है गोगामेड़ी। तो जो भी विद्यार्थी यहाँ पर गोगामेड़ी बता रहे हैं बहुत ही बढ़िया। अगला प्रश्न आपके सामने पूछ रखा है, देखिए चार भुजा मेला, गोगा जी मेला, तेजाजी मेला व कजली तीज मेला मैं दोस्तों बूंदी किस लिए प्रसिद्ध है? अब देखो यहाँ पर मेले आपके सामने कितने मेले हैं। एक तो आपका चार भुजा का मेला है, गोगा जी का मेला है, तेजा जी का मेला है और दोस्तों कजली तीज का मेले में से बूंदी दोस्तों इसमें से किस में से एक के लिए प्रसिद्ध है? तो बताओ भाई बूंदी दोस्तों कौन से मेले के लिए प्रसिद्ध है? तो वह आपका जाएगा कजली तीज का मेला। कौन सा दोस्तों? कजली तीज के मेले के लिए दोस्तों बूंदी है जो क्या है दोस्तों फेमस है, ध्यान रखना भाई। कजली तीज का मेला कहाँ पर भरता है? बूंदी में भरता है। और इसके लिए दोस्तों बूंदी क्या है? पॉपुलर भी है। अगला प्रश्न आपके सामने बिश्नोई का देखिए, मुक्काम में जाम्भेश्वर का मेला कितनी वर्ष में कितनी बार लगता है? अगला देखिए, मुकाम में जाम्भेश्वर मेला वर्ष में कितनी बार लगता है? दोस्तों आपने देखा होगा मुक्ति धाम मुकाम, जो कि दोस्तों एक बिश्नोई का पवित्र स्थल है। जो दोस्तों व्यक्ति जाम्भोजी के दिए गए उनतीस नियमों का पालन करता है वो क्या कहलाता है दोस्तों? बिश्नोई कहलाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर पूछा यह गया है कि मुकाम में जाम्भेश्वर मेला वर्ष में कितनी बार लगता है? तो दोस्तों मुकाम मेला आपका दो बार लगता है, ठीक है ना। और दूसरा कौन सा दोस्तों, वो जो भरतरी का मैंने बताया था वो भी दोस्तों क्या है, वर्ष में दो बार लगता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, जाम्भेश्वर, जीण माता जी, बेणेश्वर और दोस्तों महावीर जी में से कौन सा एक मेला बीकानेर जिले में लगता है? तो दोस्तों इन चारों में से बताना है आपको भाई बीकानेर में कौन सा मेला लगता है, फटाफट कमेंट कीजिए। जाम्भेश्वर जी का मेला, जीण माता जी का मेला, बेणेश्वर का मेला या फिर दोस्तों महावीर जी का मेला। तो आपको पता है दोस्तों आपका जाम्भेश्वर जी का मेला कहाँ पर लगता है? बीकानेर में लगता है। कहाँ पर? बीकानेर में। तो जो भी विद्यार्थी जाम्भेश्वर बता रहे बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। जाम्भेश्वर का मेला कहाँ पर लगता है? मुक्तिधाम मुकाम बीकानेर। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, लोक देवता भरतरी का मेला कब लगता है? दोस्तों लोक देवता भरतरी का मेला कब लगता है? भाद्र शुक्ल पक्ष की अष्टमी को। कब दोस्तों? भाद्र शुक्ल पक्ष में दोस्तों आठम को लगता है। तो जो भी विद्यार्थी आठम बता रहे ठीक है, ध्यान रखना कौन सी दोस्तों आठम है? भाद्र शुक्ल पक्ष की अष्टमी को लगता है। बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपके सामने भरतरी के मेले से संबंध में देखिए कि राजस्थान के किस जिले में भरतरी का मेला लगता है? तो देख लो भाई भरतरी का मेला लगता कहाँ पर है? अलवर में लगता है। कब लगता है? तो ये दोस्तों कब लगता है? आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भाद्र शुक्ल पक्ष के दोस्तों अष्टमी को। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं भाई, बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट सीरीज रहने वाली, इस सीरीज को आप पूरा देखिए दोस्तों। मेले की झंझट मारी आपकी खत्म, जितने भी दोस्तों मेलों से प्रश्न आते हैं एक भी प्रश्न आपका बाहर से नहीं आएगा, पंद्रह नंबर पक्के गांठ मार लीजिए। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, देखिए कि राजस्थान में किस जिले में दोस्तों राज्य स्तर के अधिकतम पशु मेले आयोजित होते हैं। तो देखो दोस्तों राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है दोस्तों क्या है सबसे अधिक जहाँ पर पशु मेले लगते हैं। तो देखो भाई पशु मेलों के लिए फेमस कौन सा जिला है? नागौर। नागौर में सबसे अधिक क्या लगते हैं दोस्तों? पशु मेले लगते हैं। जो भी विद्यार्थी नागौर कमेंट कर रहे हैं बहुत बढ़िया, नागौर आपका राइट है दोस्तों, ठीक है ना। नागौर में सबसे अधिक क्या लगते हैं दोस्तों? पशु मेले का आयोजन होता है। अगला प्रश्न आपके सामने, विश्व प्रसिद्ध ऊँटों का मेला राजस्थान के किस जिले में आयोजित होता है? तो देखो दोस्तों ऊँटों का मेला कहाँ पर लगता है, फटाफट कमेंट कर दो भाई। विश्व प्रसिद्ध, ठीक है ना, पूरे भारत में भी नहीं है, पूरे दोस्तों विश्व में प्रसिद्ध है, ठीक है ना। दूर दूसरे दूर दूसरे दोस्तों देशों से क्या है वहाँ पर विदेशी आते हैं उस मेले में घूमने के लिए। तो दोस्तों विश्व प्रसिद्ध ऊँटों का मेला राजस्थान के किस जिले में लगता है? तो ये लगता है आपका दोस्तों पुष्कर अजमेर में। कहाँ पर? पुष्कर अजमेर में। अगला प्रश्न आपके सामने, कौन से शहर का दशहरा मेला प्रसिद्ध है? दोस्तों ऐसा कौन सा शहर जिसमें दोस्तों क्या है दशहरे का मेला बहुत ही फेमस है? तो वो आपका हो जाएगा कोटा, एजुकेशन सिटी, ठीक है ना। हाँ कोटा, कोटा का दोस्तों क्या है दशहरा मेला बहुत ही फेमस है। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, किस शासक के शासनकाल में कोटा में दशहरा मेला लगना प्रारंभ हुआ था? अब देखो दोस्तों मैंने ये तो आपको बता दिया है कि दशहरा मेला कहाँ का प्रसिद्ध है, कोटा का। तो यहाँ पर पूछा है कि दोस्तों किस शासक के शासनकाल में कोटा में दशहरा मेले का दोस्तों क्या है शुभारंभ हुआ था? तो दोस्तों ये माधो सिंह प्रथम के शासनकाल में। कब दोस्तों? माधो सिंह जब दोस्तों क्या था, माधो सिंह प्रथम दोस्तों वहाँ का शासक था ना, तभी से दोस्तों दशहरा का मेला वहाँ पर लगना शुरू हो गया था। और जो भी विद्यार्थी माधो सिंह बता रहे बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, किस स्थान पर बोहरा समुदाय का प्रमुख उर्स भी लगता है? तो देखो उर्स के बारे में काफी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ध्यान रखना, सारे के सारे उर्स आपको याद कर लेने हैं। दोस्तों कौन से स्थान पर बोहरा समुदाय का उर्स लगता है? तो ये दोस्तों लगता है कहाँ पर? गलियाकोट में बाबा खरूपदीन के दरगाह पर। कहाँ पर दोस्तों? गलियाकोट में दोस्तों बाबा खरूपदीन की दोस्तों दरगाह पर लगता है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न आपके सामने, खाटू श्याम जी का मेला, क्या बात है। खाटू श्याम जी का मेला हिंदी माह में किस तिथि को प्रारंभ होता है? अब देखो दोस्तों खाटू श्याम जी का मेला तो आप सभी को पता है कितना फेमस है। तो ये दोस्तों इसका शुभारंभ कब होता है, फटाफट कमेंट कीजिए भाई। खाटू श्याम जी के दोस्तों मेले का जो हिंदी माह के अनुसार पूछा है, ठीक है ना, हिंदी महीनों के अनुसार पूछा है, इसका शुभारंभ कौन सी तिथि को होता है? तो दोस्तों कब होता है? फाल्गुन शुक्ला ग्यारह सौ बारह को। कब दोस्तों? फाल्गुन शुक्ला को ग्यारह सौ बारह को इसका शुभारंभ होता है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, कार्तिक महीने में चंद्रभागा पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? तो देखो दोस्तों चंद्रभागा पशु मेला कहाँ पर लगता है, फटाफट कमेंट कर दो। कार्तिक महीने में लगता है, कब लगता है प्रश्न पूछ ले कि भाई चंद्रभागा पशु मेला कब आयोजित होता है? तो दोस्तों ये कार्तिक महीने में। तो कार्तिक महीने में दोस्तों चंद्रभागा पशु मेला कहाँ पर लगता है? तो ये दोस्तों लग रहा है आपका झालरा पाटन में। कहाँ पर? झालरा पाटन झालावाड़ में।
जो भी विद्यार्थी झालरापाटन बता रहा है बहुत बढ़िया, झालावाड़ में। कहाँ पर दोस्तों? झालावाड़ में, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, कौन सा मेला वर्ष में दो बार लगता है? देखो प्रश्न में ऑप्शन आपको देखना है, ठीक है ना। अगर भर्तरी है तो भर्तरी राइट कीजिए, और जीण माता का मेला यहाँ पर लिखा हुआ है ना, तो ये भी आपको राइट करना है। और मैंने एक बताया था मुकाम में, वो भी दोस्तों वर्ष में दो बार लगता है मेला, ध्यान रखना। तो दोस्तों कौन सा मेला वर्ष में दो बार आयोजित होता है? जीण माता का मेला। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, बाबू महाराज का मेला किस जिले में लगता है? दोस्तों बाबू महाराज का मेला किस जिले में लगता है? दोस्तों क्लास को पूरा देखिए, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है इस क्लास से, इसलिए दोस्तों क्या करें, क्लास को जरा सा भी स्किप ना कीजिए। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है, सभी साथियों से निवेदन है दोस्तों, मेहनत को समझना है, वीडियो को लाइक कर देंगे और सभी साथियों के साथ शेयर जरूर कीजिए। अब बताओ दोस्तों, बाबू महाराज का मेला किस जिले में भरता है? धौलपुर जिले में। कब, ठीक है ना, कहाँ पर भरता है? धौलपुर जिले में भरता है भाई। बाबू महाराज का मेला दोस्तों कहाँ पर भरता है? बाबू महाराज का मेला दोस्तों धौलपुर जिले में भरता है। अगला प्रश्न आपके सामने, भगवान शिव को समर्पित शिवाड़ के मेले का आयोजन राजस्थान के किस जिले में होता है? तो देखो दोस्तों भगवान शिव, ओम नमः शिवाय। देखो दोस्तों भगवान सिंह को, शिव को दोस्तों समर्पित कौन सा है मेला? सिवाड़। सिवाड़ का दोस्तों मेला कहाँ पर लगता है? ये दोस्तों सवाई माधोपुर में लगता है। कहाँ पर? ये दोस्तों सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट है। सवाई माधोपुर में लगता है दोस्तों शिव जी को समर्पित सिवाड़ का मेला। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, उजली तीज मनाई जाती है। दोस्तों उजली तीज कब मनाते हैं या दोस्तों कहाँ पर मनाते हैं? तो दोस्तों उजली तीज जो बूंदी में मनाते हैं। कहाँ पर? बूंदी में मनाई जाती है उजली तीज। जो भी विद्यार्थी बूंदी बता रहे बहुत ही बढ़िया। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, वैशाख शुक्ल तृतीया और श्रावण कृष्ण पंचमी में को कौन से त्यौहार पड़ते हैं? अब देखो यहाँ पर दो तिथियां आपके सामने आ चुकी है कि वैशाख शुक्ल तृतीया, तो इस दिन तो दोस्तों आखा तीज मनाई जाती है, आप सभी को होता है, ठीक है ना। हाँ, ब्याह वगैरह होते हैं, शादियाँ वगैरह होती है, आखा तीज को पता ही होगा अब आने वाली है, ठीक है ना। तो दोस्तों वैशाख शुक्ल तृतीया और श्रावण कृष्ण पंचमी को क्या मनाते हैं? तो इसको दोस्तों नाग पंचमी भी मनाते हैं, ध्यान रखना, ठीक है ना। श्रावण कृष्ण पंचमी के दिन नाग पंचमी मनाते हैं और दोस्तों वैशाख शुक्ल तृतीया के दिन आखा तीज मनाई जाती है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने, विक्रम संवत में कौन से माह में छोटी तीज मनाई जाती है? दोस्तों विक्रम संवत के कौन से महीने में क्या मनाते हैं? छोटी तीज मनाते हैं। तो ये दोस्तों कब मनाई जाती है? श्रावण शुक्ल तृतीया को। कब दोस्तों? देखो तीज यहाँ पर लगी हुई तो तीज का मतलब क्या है दोस्तों, पीछे तृतीया तो आएगी आएगी, तो ध्यान रखना दोस्तों श्रावण शुक्ल तृतीया को मनाई जाती है विक्रम संवत के दोस्तों महीने में छोटी तीज। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है दोस्तों, क्लास को पूरा जरूर देखिए, आगे एमसीक्यू क्वेश्चन भी आने वाले हैं, आपका टेस्ट लेंगे भाई आपको कितने इनमें से प्रश्न याद हो चुके हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, कि कजली तीज, जिसे सातोड़ी तीज भी कहते हैं, किस माह में मनाई जाती है? देखो अगर कजली तीज कहो, ठीक है ना, कजली तीज कहो, यहाँ पे दोस्तों सातोड़ी तीज कहो, दोनों एक बात है। तो ये दोस्तों कौन से महीने में मनाते हैं? ये दोस्तों मनाई जाती है भाद्रपद में। कब दोस्तों? भादवे में मनाई जाती हैं। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, होली के बाद चैत्र माह के पहले दिन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? अब देखो दोस्तों होली के बाद, ठीक है ना, होली के बाद दोस्तों चैत्र महीने में, चैत्र महीने के दोस्तों पहले दिन में कौन सा त्यौहार मनाते हैं? गणगौर मनाई जाती है। अभी गई है दोस्तों, ठीक है ना, गणगौर अभी गई है, ध्यान रखना। तो क्या मनाया जाता है दोस्तों? गणगौर का त्यौहार मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, कौन सा त्यौहार होली के लगभग एक पखवाड़े के बाद मनाया जाता है? ये प्रश्न भी बहुत फेमस है, प्रश्न ऐसा भी आ सकता है कि ऐसा कौन सा त्यौहार है जो दोस्तों क्या है होली के लगभग एक पखवाड़े के बाद मनाते हैं, तो वो आपका जाएगा गणगौर का त्यौहार। कौन सा त्यौहार मनाते हैं? गणगौर का त्यौहार दोस्तों होली के लगभग एक पखवाड़े के बाद मनाया जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने, भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की नवमी को गोगा नवमी कहा जाता है, ठीक है ना, ध्यान रखना भाई। गोगा नवमी कब मनाते हैं अपन? भाद्रपद के दोस्तों कृष्ण पक्ष की नवमी को मनाई जाती है गोगा नवमी, ठीक है ना। तो जो भी विद्यार्थी यहाँ पर गोगा नवमी बता रहे हैं कि भाद्र पक्ष की कृष्ण पक्ष को मनाई जाती है, बिल्कुल राइट बात है भाई। अगला प्रश्न आपके सामने कि गणगौर त्यौहार कितनी अवधि तक मनाया जाता है? दोस्तों गणगौर का त्यौहार कितनी अवधि तक मनाते हैं? तो ये दोस्तों अठारह दिन तक। कब तक दोस्तों? अठारह दिन चलती है भाई गणगौर, जिसको पता नहीं उसको ध्यान रखना, अठारह दिन तक दोस्तों क्या चलती है? गणगौर चलती है भाई। अगला प्रश्न आपके सामने, गणगौर पर किस देवता या दोस्तों देवी की पूजा करते हैं? तो वो आपका जाएगा शिव पार्वती की, ठीक है ना। गणगौर के त्यौहार पर दोस्तों किस देवी देवताओं की पूजा किया जाता है या पूजन किया जाता है? तो शिव व पार्वती का दोस्तों यहाँ पर क्या करते हैं? पूजन करते हैं। अगला देखिए, ईद उल जुहा का त्यौहार कब मनाया जाता है? दोस्तों ईद उल जुहा का त्यौहार कब मनाते हैं? तो इसका सही उत्तर आपका दोस्तों क्या हो जाएगा? जिल हिज की माँ को दोस्तों क्या है दस तारीख को मनाया जाता है भाई, ठीक है ना। जो मुस्लिम लोग होते हैं उनको पता होगा, और नहीं पता तो दोस्तों आपको भी याद कर लेना, एग्जाम में आ सकता प्रश्न है ये, ठीक है ना। अगला प्रश्न आपके सामने, राजस्थान में घुड़ला त्यौहार कब मनाया जाता है? बहुत ही फेमस है घुड़ला त्यौहार, ठीक है ना। तो दोस्तों राजस्थान में घुड़ला त्यौहार कब मनाते हैं? चैत्र कृष्ण अष्टमी को। कब दोस्तों? चैत्र कृष्ण अष्टमी को मनाया जाता है घुड़ला त्यौहार। अगला प्रश्न आपके सामने, नेवलों की पूजा किस दिन की जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नेवलों की पूजा कब करते हैं? नेवला अष्टमी को। कब दोस्तों? नेवला अष्टमी को या निडर नवमी को दोस्तों नेवलों की क्या करते हैं? पूजा की जाती है। राजस्थान पुलिस में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न आपके सामने, ईस्टर का ईस्टर का पर्व किसके पुनर्जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? दोस्तों पर्व कौन सा है? ईस्टर का पर्व। तो दोस्तों ईस्टर पर्व कब मनाते हैं या दोस्तों किसके जन्म पुनर्जन्म के उपलक्ष्य में मनाते हैं? तो ईसा मसीह के, ठीक है ना, ईसा मसीह के दोस्तों पुनर्जन्म के रूप में मनाया जाता है ईस्टर का पर्व। अगला प्रश्न आपके सामने, जन्माष्टमी पूजन की तिथि को कहा जाता है? तो देखो भाई कृष्ण जन्माष्टमी आपको पता होगा, यहाँ पे दोस्तों जन्माष्टमी जन्माष्टमी पूजन दोस्तों किस तिथि को किया जाता है? तो ये दोस्तों कब करते हैं? भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को कब, ठीक है ना।
भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को दोस्तों जन्माष्टमी का पूजन किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, देखो अब फिर दोस्तों आगे एमसीक्यू क्वेश्चन भी आ रहे हैं, ठीक है ना, दो प्रश्न रहे तो देख लो क्या पूछ चुका है। राजस्थान सरकार द्वारा प्रकाशित कैलेंडर में विक्रम संवत साके एवं ईस्वी सन दिया हुआ होता है, ठीक है ना, यानी विक्रम संवत उन्नीस सौ तिरसठ। अगला देखिए, राजस्थान सरकार द्वारा प्रकाशित कैलेंडर में विक्रम संवत साके एवं दोस्तों ईस्वी सन दिया हुआ होता है। यदि विक्रम संवत दो हजार तिरसठ हो तो दोस्तों साके होगा, तो साके कितना होगा दोस्तों? उन्नीस सौ अट्ठाईस होगा। कितना? उन्नीस सौ अट्ठाईस होगा। प्रश्न ऐसा भी आ सकता है कि राजस्थान सरकार द्वारा प्रकाशित कैलेंडर में विक्रम संवत साके दोस्तों और ईस्वी सन दिया हुआ होता है, तो यानी विक्रम संवत कितना है दोस्तों? दो हज़ार तिरसठ है, तो दोस्तों साके कितना होगा? तो वो दोस्तों आपका जगह उन्नीस सौ अट्ठाईस, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने, हाँ, वर्ष प्रतिपदा मनाया जाता है, तो देखो दोस्तों वर्ष प्रतिपदा कब मनाते हैं? चैत्र शुक्ल एकम को, ठीक है ना, एकम को मनाया जाता है दोस्तों, चैत्र शुक्ल एकम को दोस्तों क्या मनाते हैं? वर्ष प्रतिपदा मनाते हैं। तो अब दोस्तों आपके टेस्ट लिया जाएगा भाई आपको कितना याद हुआ है, जो मैंने पढ़े उसमें से दोस्तों क्या आपको कितना याद हुआ है। अब क्या आ गया आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न आ चुके विकल्प वाले। तो चलिए दोस्तों अभी टेस्ट लिया जाता है आपका, इसलिए क्लास को पूरा देखिए, मजा भी आने वाला है भाई कि आपकी पढ़ाई कैसी हो रही है। अभी दोस्तों क्या आपको कितना याद होता है, अभी अभी आपके दोस्तों ये जो सोचने की शक्ति कितनी है, आपको कितना याददाश्त कितनी तेज है, वो भी दोस्तों क्या उसका टेस्ट अभी होगा यहाँ पर। तो देखो सुमेलित युग में यहाँ पर पूछा दोस्तों सुमेलित युग में कौन से युग में क्या दोस्तों सही है। तो देखो लैला मजनू का मेला कहाँ पर लगता है? अनुपमगढ़ गंगानगर में लगता है, ये बात तो बिल्कुल राइट है, ठीक है ना भाई। लैला मजनू का मेला कहाँ पर लगता है? अनूपगढ़ गंगानगर में, ठीक है। अब देखो भोजन थाली मेला ये कहाँ पर लगता है? कामा भरतपुर में। कहाँ पर दोस्तों? कामा भरतपुर में लगता है, ये भी राइट बात है। और श्री कल्याण जी का मेला कहाँ पर लगता है दोस्तों? श्री कल्याण जी का मेला दोस्तों डिग्गी मालपुरा टोंक में, ठीक है ना। डिग्गी कहाँ पर है दोस्तों? प्रश्न आ सकता है भाई, ठीक है ना। डिग्गी कहाँ पर है? तो ये दोस्तों टोंक में। और यहाँ पर कौन सा मेला लगता है? श्री कल्याण जी का मेला डिग्गी टोंक में लगता है मालपुरा में, जो कि तो इसका ये भी दोस्तों राइट है। यानी दोस्तों तीनों के तीनों ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है, उपयुक्त सभी हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। जो भी विद्यार्थी उपयुक्त सभी बता रहे हैं बहुत बढ़िया, सारे का सारे दोस्तों क्या है सही सुमेलित किए गए, सही मिलान किए गए हैं। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, देखिए खाटू श्याम जी का मेला किस तिथि को प्रारंभ होता है? अभी मैंने आपको पढ़ाया था खाटू श्याम जी का मेला दोस्तों किस तिथि को जो शुरू होता है? भाद्रपद कृष्ण एकादशी को, फाल्गुन कृष्ण षष्ठमी को, फाल्गुन शुक्ल एकादशी को, यहाँ पे दोस्तों माह कृष्ण एकादशी को। सभी के सभी विद्यार्थी कमेंट कीजिए खाटू श्याम जी का मेला दोस्तों किस तिथि को क्या होता है, शुभारंभ होता है, शुरू होता है, तो वो दोस्तों कब होता है ये आपको ध्यान रखना दोस्तों फाल्गुन शुक्ल एकादशी को। कब दोस्तों? फाल्गुन शुक्ल एकादशी को होता है, ध्यान रखना भाई, फागुन के एकम को। तो जो भी विद्यार्थी सी कमेंट कर रहा है यहाँ पर सी ऑप्शन आपका हो जाएगा करेक्ट। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, क्या हो चुका है कि होली के दूसरे व तीसरे दिन बाद बादशाह बीरबल का मेला कहाँ भरता है? दोस्तों होली के दूसरे यहाँ पे तीसरे दिन बाद क्या भरता है? बादशाह व बीरबल का दोस्तों मेला भरता है। तो वो कहाँ पर भरता है? किशनगढ़ में, ब्यावर में, यहाँ दोस्तों तिलोनिया में, यहाँ पे नसीराबाद में। तो देखो दोस्तों व्याख्या आप पढ़ सकते हो। दोस्तों होली के दूसरे व तीसरे दिन बादशाह बीरबल का मेला ब्यावर में भरता है। कहाँ पर? ब्यावर में भरता है, ठीक है ना। बीरबल दोस्तों बादशाह की सवारी में जो नृत्य करता है वह दोस्तों मोरनी नृत्य, ठीक है ना, मोरनी नृत्य यहाँ पर मयूर नृत्य के नाम से जाना जाता है। तो यह भी आपको साथ में याद रखना है। देखो कितनी इंपॉर्टेंट बात लिखी है यहाँ पर। अगला प्रश्न आपके सामने, जयपुर में सांगानेर पंचायत समिति में स्थित किस स्थान पर प्रतिवर्ष गधों, खच्चरों व घोड़ों का मेला भरता है? बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों गधों का मेला, फटाफट कमेंट कीजिए। जयपुर में दोस्तों सांगानेर पंचायत समिति में स्थित किस स्थान पर प्रतिवर्ष गधों का मेला, खच्चरों व घोड़ों का दोस्तों मेला भरता है, वो कहाँ पर भरता है? बैराठ में, नाहरगढ़ में, भावगढ़ बंदिया में, यहाँ पे दोस्तों अजबगढ़ में। तो सही उत्तर आपका कौन सा हो जाएगा? भावगढ़ में। कब भरता है? तो ये तो दोस्तों हम नहीं पूछते आपको, पूछे भाई कहाँ पर भरता है, तो दोस्तों कहाँ पर भरता है? भावगढ़ बंदिया में। यहाँ पर देखो खुला लिखा गया है जयपुर में सांगानेर में, ठीक है, सांगानेर की बात हो रही है। तो सांगानेर पंचायत समिति में दोस्तों स्थित किस कौन से स्थान पर दोस्तों प्रतिवर्ष गद्दों व खच्चरों का घोड़ों का मेला लगता है? तो वो दोस्तों कहाँ पर लगता है? भावगढ़ बंदिया में। अगला प्रश्न आपके सामने, कोलायत नामक स्थान पर सांख्य दर्शन के प्रेरणा कपिल मुनि का मेला किस तिथि को भरता है? अब देखो कपिल मुनि का मेला कहाँ पर भरता है, मैंने बता दिया था कोलायत में भरता है, ठीक है। तो कब भरता है फटाफट कमेंट कीजिए। चैत्र माह की अष्टमी को, कार्तिक पूर्णिमा को, कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष शुक्ल पक्ष की एकादशी को, यहाँ पे दोस्तों कार्तिक माह में शुक्ल अष्टमी को। फटाफट कमेंट कीजिए भाई। कोलायत नामक दोस्तों स्थान पर सांख्य दर्शक के प्रेरणा कपिल मुनि का मेला कहाँ पर भरता है, या दोस्तों कब भरता है पूछा कि भाई कौन सी तिथि पूछी, ठीक है ना, तिथि पूछी कि भाई कौन सी तिथि को भरता है, तो ये दोस्तों कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। कब दोस्तों? कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। जो भी विद्यार्थी बी ऑप्शन कमेंट करा है बहुत बढ़िया, बी ऑप्शन आपका हो जाएगा राइट। चलिए अगला ऑप्शन आपके सामने, वृक्षों के संरक्षण से संबंधित मेला है। देखो भाई वृक्षों से संबंधित मेला कौन सा है? वृक्षों को बचाने के लिए कौन सा मेला लगता है? भरतरी का मेला, ये दोस्तों वर्ष में दो बार भरता है, ठीक है। ऋषभ देव जी का मेला नहीं भाई, ये वृक्षों से संबंधित नहीं है। और सावा का मेला ये भी नहीं है। दोस्तों वृक्षों की रक्षा के लिए खेजड़ली मेला भरता है। अमरता देवी का नाम तो आपने सुना ही होगा, अमरता देवी बिश्नोई, जिन्होंने दोस्तों क्या की थी, खेजड़ी वृक्ष की रक्षा की थी। तो आज भी दोस्तों खेजड़ली में क्या भरता है, उनका मेला भरता है। सी ऑप्शन आपका हो जाएगा राइट। चलिए अगला ऑप्शन आपके सामने आ चुका है, डिग्गी नामक स्थान। मैंने बताया था अभी डिग्गी कहाँ पर है, बूंदी में, ठीक है ना। तो डिग्गी नामक स्थान पर वैशाख की पूर्णिमा व श्रावण की अमावस्या को विशाल डिग्गी मेला, जो कि दोस्तों किसका किसका भरता है, कल्याण जी का मेला लगता है। तो डिग्गी किस जिले में, देखो मैंने अभी बताया था आपको, ये याद करना, डिग्गी का क्वेश्चन आएगा और आ गया, ठीक है ना। तो भाई डिग्गी कौन से जिले में, ये आपको पूछ रखा है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है ना। डिग्गी कौन से जिले में, तो देखो बूंदी नहीं सॉरी टोंक, ठीक है ना। तो देखो सीकर में है, टोंक में है, भरतपुर में, यहाँ पे अलवर में। फटाफट कमेंट कीजिए भाई। तो देखो दोस्तों डिग्गी आपकी कहाँ पर है? बूंदी में नहीं है, टोंक में, ठीक है ना, टोंक में। जो भी विद्यार्थी यहाँ पर टोंक बता रहा है, बी ऑप्शन कमेंट करा है, वेरी गुड। डिग्गी दोस्तों आपकी टोंक में। अगला प्रश्न आपके सामने, तिल चौथ। दोस्तों इसको संकट चौथ भी कहते हैं, ठीक है ना। तिल चौथ यहाँ पे दोस्तों इसको क्या कहते हैं? संकट चौथ भी कहते हैं। तो कब बनाई जाती है? माघ कृष्ण चतुर्थी को, भाद्र कृष्ण षष्ठमी को, यहाँ पे दोस्तों फाल्गुन शुक्ल एकादशी को, यहाँ पे दोस्तों कार्तिक शुक्ल एकादशी को। फटाफट कमेंट कीजिए। संकट चौथ यहाँ पे दोस्तों तिल चौथ कब मनाते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये दोस्तों कब मनाई जाती है आपको याद होना चाहिए, माघ चतुर्थी को, ठीक है ना, माघ कृष्ण चतुर्थी को मनाई जाती है। ए ऑप्शन आपका हो जाएगा राइट। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका, देखिए कि राजस्थान में मनाई जाने वाली तीज कौन सी है? राजस्थान में दोस्तों कौन से तीज मनाते हैं? छोटी तीज मनाते हैं, बड़ी तीज, कजली तीज, सातुड़ी तीज, बिल्कुल ये भी मनाते हैं, ये भी मनाते हैं। आखा तीज मनाई जाती है, अक्षय तृतीया भी मनाई जाती है। तो ठीक है ना, देखो छोटी तीज अलग अलग होती है, बड़ी तीज अलग होती है, और बड़ी तीज को दोस्तों और क्या कहते हैं? कजली तीज भी कहते हैं और सातुड़ी तीज भी कहते हैं, ठीक है ना। और आखा तीज अक्षय तृतीया भी दोस्तों क्या है, दोनों सेम है, यानी उपयोग सभी आपका हो जाएगा राइट। जो भी विद्यार्थी उपयोग सभी बता रहे हैं बहुत बढ़िया, तीनों के तीनों दोस्तों राजस्थान में मनाई जाती है, यानी उपयोग सभी हो जाएगा राइट। अगला प्रश्न आपके सामने, अनसेंस डे किस समाज का त्यौहार है? दोस्तों त्यौहार का नाम क्या है? अनसेंस डे किस समाज का त्यौहार है? ईसाई का, सिख का, जैन का या सिंधी का? फटाफट कमेंट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी के सभी विद्यार्थी कमेंट कर आंसर देंगे। तो ये दोस्तों ईसाइयों का त्यौहार कौन सा है? अनसेंस डे, ठीक है। तो जो भी विद्यार्थी ये कमेंट करा है बहुत बढ़िया। दोस्तों आज आपके मेले सारे के सारे क्या है, कवर होने वाले हैं। फिर आपको मेलों को भूलने की में कोई दोस्तों क्या है दिक्कत आएगी नहीं, कभी भूल ही नहीं पाओगे, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने, गणगौर पूजन के लिए बनाई जाने वाली विशेष प्रकार की मिठाई का नाम है। दोस्तों गणगौर में किसकी पूजा की जाती है? अभी मैंने बताया शिव व पार्वती की, ठीक है ना। हाँ, शिव पार्वती की क्या करते हैं, पूजा करते हैं। तो इसमें दोस्तों मिठाई कौन सी बनाई जाती है? हलवा बनाते हैं, गुणे बनाते हैं, घेवर यहाँ पे दोस्तों फेणी। तो दोस्तों गणगौर के त्यौहार पर है जो गुणे की दोस्तों क्या है मिठाई बनाई जाती है, विशेष प्रकार की एक मिठाई है गुणे। तो ए बी ऑप्शन आपका राइट, जो भी विद्यार्थी बी कमेंट कर रहा है वेरी गुड। अगला प्रश्न आपके सामने, बेणेश्वर धाम देख लो। बेणेश्वर धाम में चोपड़ा नामक पुस्तक जो दोस्तों क्या है महावीर जी के द्वारा लिखित हैं, तो दोस्तों इसके दर्शन के लिए किस त्यौहार पर किए जाते हैं? यहाँ पे दोस्तों इसके दर्शन के लिए त्यौहार पर किए जा सकते हैं। इसके दर्शन दोस्तों अपन कौन से त्यौहार पर कर सकते हैं यह भी पूछा है, ठीक है ना। सिंपल क्वेश्चन है कि दोस्तों बेणेश्वर धाम में चोपड़ा नामक पुस्तक के दर्शन कौन से त्यौहार पर कर सकते हैं? तो देखो दशहरे के दिन, दीपावली के दिन, गणगौर के दिन, यहाँ पे दोस्तों मकर संक्रांति के दिन। तो दोस्तों इसके दर्शन अपन एक दिन कर सकते हैं, दीपावली के दिन, ठीक है ना। अगर इसके दर्शन आपको करने हैं दोस्तों आपको कहाँ पर जाना पड़ेगा? बेणेश्वर धाम में। महावीर जी के द्वारा लिखी पुस्तक का नाम क्या है? चोपड़ा नामक पुस्तक है। तो इसका दर्शन दोस्तों अपन क्या कर सकते हैं, ओनली दीपावली को ही कर सकते हैं। बी ऑप्शन आपका हो जाएगा राइट। अगला ऑप्शन आपके सामने, इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार रमजान कौन से क्रमांक का महीना होता है? दोस्तों इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार जो, जो रमजान का महीना होता है ना, वो कौन से क्रमांक का होता है? तीसरा होता है, पांचवा होता है, नवा होता है या बारहवा होता है? फटाफट कमेंट कीजिए भाई, सभी के सभी विद्यार्थी कमेंट करेंगे दोस्तों। इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार रमजान कौन से क्रमांक का महीना होता है? नवे क्रमांक का महीना होता है। कौन से दोस्तों? नवे क्रमांक का महीना होता है। अब दोस्तों जो हमारी क्लास का आखिरी सवाल आपके सामने आ चुका है, ये दोस्तों हमारी क्लास का आखिरी सवाल है। और दोस्तों मैंने चौदह प्रश्न आपसे किए थे, ये ठीक है ना, अब सजा वाले चौदह प्रश्न थे और जो आपको दोस्तों मैं वन लाइनर प्रश्न लिखवाए दोस्तों यकीन मानिए आपका एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है ना। मेले समझिए दोस्तों आपके पंद्रह नंबर पक्के हो चुके हैं। अब देखो क्या पूछ रहा है कि नाण महोत्सव की शुरुआत घुंघरी गुले से होती है, तो आपकी दृष्टि में इसका अर्थ क्या है? तो देखो दोस्तों महोत्सव कौन सा है? नाण महोत्सव। इसकी दोस्तों शुरुआत कब होती है या दोस्तों कहाँ से होती है? घुंघरी घुंघरल से, ठीक है ना, घुंघरी गुलेन से होती है। तो दोस्तों आपकी दृष्टि में इसका अर्थ क्या है? ये चने का प्रसाद होता है, गुड़ का प्रसाद है, गुलाब जामुन का प्रसाद है, यहाँ पे दोस्तों शराब का प्रसाद है। तो यहाँ पर दोस्तों सही उत्तर आपका कौन सा है? ये दोस्तों ये एक चने का प्रसाद होता है, ठीक है ना। हम्म नाण महोत्सव की शुरुआत दोस्तों घुघरी गुलेन से होती है। तो ये दोस्तों क्या एक चने का प्रसाद होता है, न कि दोस्तों ये क्या है, शराब का प्रसाद है भाई। तो ये ऑप्शन आपका राइट है। जो भी विद्यार्थी ये कमेंट करा है वेरी गुड। अब दोस्तों कमेंट कीजिए इन चौदह प्रश्नों में से आपके कितने राइट हुए। अगर आपके दोस्तों दस प्लस राइट हुए हैं तो आपने क्लास में ध्यान दिया है, ठीक है ना। हाँ, चार प्रश्न तो इधर उधर हो सकते हैं, पर दोस्तों एग्जाम में आपको एक भी प्रश्न उधर उधर नहीं करना है, सारे के सारे प्रश्न सही करके आने हैं। और दोस्तों अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आर पी स्टडी फेवर के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल सभी साथी ज्वाइन कर लेंगे। और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। एक बार देखिए अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, अगर आप पीटीटी की तैयारी कर रहे हो या फिर Bstc की तैयारी कर रहे हो दोस्तों, आपको संपूर्ण कोर्स यहाँ पर बिल्कुल फ्री में करवाया जाएगा। तो चलिए विद्यार्थियों, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।